नमस्कार, गुड इवनिंग दोस्तों। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जो हमारा इंटरनल और External morphology जो insect की है उसको, ठीक है। इससे पहले हम जो है Genetics, ब्रीडिंग, Pathology, नेमेटोलॉजी ख़त्म कर चुके हैं। Entomology की भी हमारी जो है दो क्लासेस हो चुकी हैं। इसमें हमने जो है क्लासिफिकेशन ख़त्म कर दिया था और जो है हमारा External morphology का एक लेक्चर ख़त्म हुआ था। आज हम जो है External का जो बचा हुआ पोर्शन था उसको कवर करेंगे और साथ ही internal morphology को भी कवर करवा देंगे, ठीक है। तो Entomology का आज हमारा ये तीसरा लेक्चर है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं Entomology, अगले लेक्चर पे हम मूव करते हैं। External morphology में हमारा जो है हमने क्या क्या पढ़ा था, थोड़ा सा ब्रीफ में चलते हैं। The insect body is composed of twenty primitive segment. हम जानते हैं कि insect का जो शरीर है वो बीस खंडों में बटा होता है, ये बात हम आपको बता चुके हैं। जिसमें जो है हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन तीन भागों में बटा होता है। हेड में छः खंड होते हैं, थॉरेक्स में तीन और दस से ग्यारह सेगमेंट होते हैं हमारे किसमें, एब्डोमेन में। इसका हेड वाला पार्ट पूरा हम पढ़ चुके थे, जिसमें एंटनी थी, एंटनी हम पढ़ लिए थे, कंपाउंड आइज पढ़ लिए थे। इसके अलावा जितने भी हमारे उसके अंदर ऑर्गन्स पाए जा रहे थे, ठीक है, वो सारे हम पढ़ लिए थे। आज हमारा जो है हेड और थॉरेक्स दो ये ऑर्गन्स बचे हुए हैं। हेड और थॉरेक्स जो है बचा हुआ है, हेड और मतलब थॉरेक्स और एब्डोमेन जो है बचा हुआ है, हेड हमारा जो है कंप्लीट हो चुका है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे थॉरेक्स से। थॉरेक्स के बारे में थोड़ा सा जान लो कि भैया देखो, सबसे पहले हेड पाया जाता है, उसके बाद सेकंड ऑर्गन जो पाया जाता है वो थॉरेक्स पाया जाता है, उसके बाद जो है तीसरा ऑर्गन जो है एब्डोमेन पाया जाता है। तो ये थॉरेक्स पाया जाता है insect में, इसके तीन खंड होते हैं। एक को बोलते हैं हम लोग क्या, प्रोथॉरेक्स, बीच वाले को बोलते हैं मीजोथॉरेक्स और लास्ट वाले को बोलते हैं मेटाथॉरेक्स। प्रो, मीजो और मेटाथॉरेक्स, तीन थॉरेसिक रीजन पाए जाते हैं। This is the body region situated between the head and abdomen. Head और एब्डोमेन के बीच में पाया जाता है। थॉरेक्स और हेड के बीच में पाया जाता है एक भाग कभी कभी, जिसे हम सर्विक्स या कॉलम कहते हैं। जैसे देखो, जो हमारा धड़ होता है, ह्यूमन बॉडी में जो धड़ होता है और सिर होता है, उसके बीच में एक पार्ट पाया जाता है जिसे हम क्या बोलते हैं, गर्दन बोलते हैं, नेक बोलते हैं। तो वैसे नेक जैसा ही एक पार्ट होता है जिसे insect में क्या बोला जाता है, सर्विक्स या कॉलम बोला जाता है। अपने यहाँ भी जो हड्डी होती है नेक वाली, इसी को सर्विक्स बोला जाता है ना, सर्विक्स बोला जाता है, सर्वाइकल बोला जाता है। तो उसी के आधार पर सर्विक्स या कॉलम क्या है, इनकी नेक होती है, जो थॉरेक्स और हेड के बीच में होती है। कभी कभार सब में नहीं पाई जाती, बहुत छोटा सा रीजन है, कभी कभार पाई जाती है। ठीक, आगे बात करते हैं। थॉरेक्स में defined into the three distinct region में बटा होता है, प्रो, मीजो और मेटा में बटा होता है, आपको बता ही दिए थे। सबसे आगे वाला प्रो, उसके बाद मीजो, फिर लास्टली हमारा क्या, मेटा, तीन में बटा होता है। सब पे जो है एक एक जोड़ी पैर पाए जाते हैं। जो insect हमारा होता है, जैसे ये हमारा तीन खंड है, सब पे क्या होगा, एक एक जोड़ी पैर पाए जाएंगे। ठीक, सब पे एक एक जोड़ी पैर पाए जाएंगे, यानी दो दो पैर पाए जाएंगे, यानी टोटल छः पैर हो गए, यानी हेक्सापोडा है इसीलिए। ठीक, और क्या होगा, जो हमारा जैसे प्रो और मीजो के बीच में एक पंख यहाँ पर पाया जाएगा, प्रो और मीजो के बीच में, और दूसरा पंख मीजो और मेटा के बीच में पाया जाता है। ठीक, तो दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं। ठीक, First pair of wing is attach the mesothorax और सेकंड जो है मेटाथोरेक्स। कभी कभी ये लिखा मिल जाता है कि मीजो पर एक पाया जाता है, एक मेटा पर पाया जाता है, लेकिन होता कहाँ पर है ये एक्चुअली? एक्चुअली होता है प्रो और मीजो के बीच में एक होता है, दूसरा मीजो और मेटा के बीच में होता है। ठीक, एक्चुअल में यहाँ पाया जाता है एक एक जोड़ी। ठीक, यानी दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं नॉर्मली। कहने का मतलब है दो जोड़ी पाए जाते हैं, लेकिन कभी कभी पर जो है क्या होता है, wings of insect mesothorax and metathorax are closely attached. अब जो मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स होता है इनमें क्या होता है, जो विंग पाए जाते हैं इसीलिए क्या होते हैं, क्लोजली अटैच्ड हो जाते हैं और इन्हीं को बोला जाता है पटेरोथोरेक्स। पंख वाले थोरेक्स जो है पटेरोथोरेक्स हो गया। ठीक, किसको किसको मिला के बनता है, मीजो और मेटा को मिला के कहते हैं पटेरोथोरेक्स। बात समझ में आई। There are two pairs of spiracles in the thoracic region. देखो स्पाइरकल्स क्या होते हैं, स्पाइरकल्स मतलब होता है छिद्र। ये छिद्र किस काम आते हैं, ये छिद्र आते हैं भैया श्वसन, रेस्पिरेशन के काम। तो जो हवा होती है, एयर होती है, ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड होती है, वो बॉडी में एंटर किसके थ्रू करती है, यानी स्पाइरकल्स यानी छिद्रों के तहत मूव कर जाती है और ट्रैकिया में पहुंच जाती है। ट्रैकिया हमारा मेन ऑर्गन है जिससे जो है रेस्पिरेशन करते हैं। ठीक, बात समझ में आई। देखो शरीर में क्या होगा, स्पाइरकल्स पाए जाते हैं, कितने टोटल पाए जाते हैं, दस, दस स्पाइरकल्स पाए जाते हैं। ठीक, जिसमें से दो जो है, दो जोड़ी, दस, दस नहीं दस जोड़ी, मतलब दस जोड़ी, जिसमें दो जोड़ी जो है कहाँ पाए जाते हैं, थोरेक्स में पाए जाते हैं, और आठ जोड़ी कहाँ पाए जाते हैं, एब्डोमेन में पाए जाते हैं। ठीक, इतनी बात समझ लो। अब जो दो जोड़ी ये थोरेक्स में पाए जा रहे हैं भैया, इन्हीं स्पाइरकल्स की ये बात हो रही, किसमें काम आते हैं, श्वसन में। आगे बात करते हैं थोरेसिक अपेंडेजेस। थोरेक्स में कौन कौन से अपेंडेजेस यानी उपांग पाए जाते हैं, तो थोरेक्स में दो उपांग पाए जाते हैं, लेग और विंग्स। दो उपांग पाए जाते हैं, आपको बता दिए हैं भैया, प्रत्येक में एक एक जोड़ी पैर पाया जाता है और जो है दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं, यानी तीन जोड़ी हो गया क्या पैर, और दो जोड़ी हो गया हमारा पंख। लेग्स हमारे जो होते हैं, an insect usually bear three pair of legs, तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, बता चुके हैं, जो located on the ventral, ventral surface thoracic region के। वेंट्रल क्या होगा भैया, वेंट्रल मतलब नीचे वाला पार्ट जो है हमारा क्या है, वेंट्रल रीजन है। ठीक, वेंट्रल रीजन, तो वेंट्रल रीजन पे पाए जाएंगे तीन जोड़ी। A typical leg consist of following part. भैया एक पैर के बहुत सारे पार्ट हो सकते हैं। देखो पहला पार्ट जो हमारा थोरेक्स से जुड़ा होता है उसे हम ऐसा कुछ मोटा सा दिखाई देता है, इसे हम बोलते हैं कॉक्सा। ठीक, उसके बाद सेकेंड पार्ट छोटा सा होता है, उसे हम बोलते हैं क्या, ट्रोकेंटर। उसके बाद सबसे बड़ा वाला पार्ट आता है, सबसे बड़ा वाला पार्ट होता है, इसे बोलते हैं फीमर। क्या बोलते हैं, फीमर। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी हम लोग में भी कौन सी होती है, फीमर। कहाँ पाई जाती है, पैर में। ठीक, ऐसे इनके जो फीमर होती है वो भी पैर में पाई जाती है। लार्जेस्ट ईयर क्या है तुम्हारा जो है पार्ट है इसका। उसके बाद छोटा सा एक पार्ट पाया जाता है पतला सा, जो चढ़ने के काम आता है, और ये क्या होता है, इसे डाउनवर्ड प्रोजेक्टेड होता है, इसे हम बोलते हैं टीबिया। इसके बाद भैया एक जो है और छोटा सा पार्ट पाया जाता है जिसमें चार पाँच, दो से पाँच तक खंड होते हैं, इसे हम बोलते हैं टॉर्सस। उसके बाद भैया छोटे छोटे पार्टों में इसे से बटा बटा बहुत ज़्यादा जो है छोटे पार्टों में बटा होता है, जिसे हम बोलते हैं प्री टॉर्सस। ठीक, इतना बात समझो। तो क्या याद रखना है, coxa, trochanter, tibia, tarsus, pretarsus, इसको याद रखना है। फीमर रह गया, कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया।
ठीक, तो फीमर सबसे बड़ा हो गया, कॉक्सा जो जुड़ा होता है, प्रो और प्री टॉर्सस जो है सबसे लास्ट होता है। प्री टॉर्सस में हमारा क्या होता है, ये हथेली जैसा काम करता है। कैसा हम काम करता है, हथेली जैसा, हथेली जैसा काम करता है। लास्ट सेगमेंट होता है, इसमें क्या होता है, क्लॉज, यानी क्लॉज मतलब क्या, हथेली, हथेली जैसा स्ट्रक्चर इसका बना होता है। इसे हम औराकुलम कहते हैं। क्या कहते हैं, औरोलियम, सॉरी एरोलियम बोलते हैं, एरोलियम बोलते हैं, ठीक, एरोलियम बोलते हैं। जो हमारा इसमें क्लॉज लाइक यानी हथेली जैसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है, उसके ऊपर एक पैड जैसी संरचना पाई जाती है। पैड जैसी मतलब सॉफ्ट गद्देदार संरचना, इसे हम ओरोलियम बोलते हैं। ठीक, बात समझ में आ गई होगी। Coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus, pretarsus, ये हमारे क्या हैं, इतने खंड पाए जाते हैं। जिसमें टीबिया है ये क्या करता है, चढ़ने में मदद करता है, क्लाइंबिंग में मदद करता है। जो हमारा प्री टॉर्सस, इसमें क्या होता है, देखो पहली बात तो क्या है, लास्ट टर्मिनल सेगमेंट है, लास्ट सेगमेंट है। दूसरी बात अगर बात करें हम तो क्या है ये, देखो represent by a complex set of clause, इसमें कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ क्लॉज बने होते हैं। ठीक, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे बात करते हैं भैया, मॉडिफिकेशन ऑफ लेग्स आपको याद रखना है। बहुत सारे क्या होता है, रूपांतरण होते हैं बहुत सारे उसमें, ठीक है, बहुत सारे जो मतलब इसमें है उसमें बहुत सारे रूपांतरण पाए जाते हैं लेग्स में। तो बात करते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ लेग्स की। मॉडिफिकेशन ऑफ लेग्स की अगर बात करें तो क्या क्या मॉडिफिकेशन ऑफ लेग्स में होता है, देखो बड़ा गजब का फार्मूला एक बार में याद हो जाना चाहिए भैया। इस, इस, इस फार्मूले को याद करने के लिए देखो सबसे पहले क्या है, अगर नॉर्मल फार्मूला आपको याद रखना है तो देखो ये याद कर लो, A C triple S F N F R C C S. लेकिन इतना देखो ये हो गया कठिन, इसको याद करना हो गया कठिन। तो तुमको याद क्या करना है, देखो याद करना है तुमको, आओ चलो सैया सोते साथ फुल नाइट फुल रात चुम्मा चाटी सारी रात। हम समझ गए भैया, ये वाला तुम लोग जो है फटाक से याद मारोगे। क्या करोगे, आओ चलो सैया सोते साथ फुल नाइट फुल रात चुम्मा चाटी सारी रात, ये याद कर लो फटाफट, एक को जो है मिस नहीं होना चाहिए शब्द। आओ चलो सैया सोते साथ फुल नाइट फुल रात चुम्मा चाटी सारी रात। अब भैया ये अगर मिस हो जाए तो बेकार है फिर तुम लोग के पढ़ने से। तो भैया क्या है देखो, आओ मतलब ए, ए मतलब क्या है, एम्बुलेटोरियल। एम्बुलेटोरियल मन में बनाओ एम्बुलेंस एक, एम्बुलेंस कैसे चलती, चलती है धीरे धीरे, एम्बुलेंस चलती धीरे धीरे, मतलब ये वॉकिंग टाइप है। एम्बुलेटोरियल क्या चलती है, एम्बुलेंस चलती धीरे धीरे, तो वॉकिंग टाइप है। किसमें पाई जाती है, काकरोच और बग्स में पाई जाती है। काकरोच हमारे जो होते हैं धीरे धीरे चलते हैं, आप लोग देखे होंगे काकरोचेस को। बग्स भी हमारे धीरे धीरे चलते हैं। तो इसमें क्या है, पैर जो रूपांतरित होते हैं किस प्रकार से होते हैं, ambulatorial type, ambulance type. Ambulance हमारी चलती है वॉकिंग टाइप, धीरे धीरे चलती है एम्बुलेंस। दूसरी बात करते हैं कर्सोरियल। अब कर्सोरियल मतलब भैया कार ले लो मन में, ठीक, कर्सोरियल मतलब कार। कार हमारी कैसे चलती, फास्ट चलती, रनिंग टाइप। तो रनिंग टाइप हमारी चींटी दौड़ती है और हमारा क्या, जो हमारी वास्प मक्खी देखे हैं ना, वो, वो बर, बर देखे ना, पीली वाली बहुत तेज भागती है।
तो इस एंट और वास्प्स में क्या पाए जाते हैं, कर्सोरियल टाइप पाए जाते हैं, मतलब रनिंग टाइप पाए जाते हैं। ठीक, कार हमारी भागती है तो कर्सोरियल रनिंग टाइप। इसके बाद बात करते हैं स्कैंसोरियल। स्कैंसोरियल, स्कैंसोरियल में हमारे क्या होता है, क्लिंगिंग टाइप, क्लिंगिंग टाइप पाए जाते हैं। क्लिंगिंग टाइप मतलब क्या होता है, क्लिंग मतलब होता है चिपकना, और चिपकने में तुम्हारे क्या, देखो बाल तुम्हारे हैं और बालों में चिपक गए भैया क्या, जूं। तो ये जूं जो हमारे होते हैं इनमें कई किस प्रकार के पैर पाए जाते हैं, चिपकने वाले, मतलब स्कैंसोरियल। कहाँ रहते हैं, तुम्हारी स्किन में रहते हैं, मतलब स्कैंसोरियल हैं। ठीक, इतना याद रखना। स्कैंसोरियल मतलब तुम्हारी स्किन में रहेंगे, स्किन में रहेंगे मतलब कहाँ, बालों में चिपक के, बालों में चिपक के मतलब क्लिंगिंग टाइप है, मतलब क्या है, जुआ है, हेड लॉस है। ठीक, हेड लॉस मतलब क्या, जूं। आगे बात करते हैं साल्टोरियल। तो भैया एक पहले ऐड आता था, ऐड जो आता था उसमें क्या था, हम देखे थे एक ऐड, उसमें क्या करते थे, नमक डालते थे जैसे ही, तो हमारा क्या होता था, ये साल्टाटोरियल जो हमारे हैं, इसे हम देखे थे एक ऐड जिसमें नमक डालते थे और सब्जियां उठ के भाग जा रही थी, कह रही थी आयोडीन युक्त नमक लाओ तभी हम इसमें पकेंगे, इसे पकेंगे ही नहीं। तो भैया क्या होता है, साल्टोरियल को याद रखना है तुमको भैया, जैसे जैसे साल्ट डाला सारी सब्जियां क्या करी, कूदना चालू कर दी। तो हमारा क्या हुआ, साल्टोरियल से हमारा हो गया जंपिंग टाइप। साल्टोरियल्स जो हमारी होती है क्या होती है, जंपिंग टाइप होती हैं। ठीक, और जंपिंग टाइप कहाँ किसमें जाएंगे, तो आप जानते हैं टिड्डा हमारा जो है ग्रासहॉपर और क्रिकेट खूब कूदते हैं, आपको लोकस्ट वगैरह कूद के कूदते कूदते दिख जाते हैं ना, तो इनमें सब में क्या पाए जाते हैं, जंपिंग टाइप पाए जाते हैं, साल्टोरियल पाए जाते हैं। आगे बात करते हैं स्ट्रीडुलेटोरियल। स्ट्रीडुलेटोरियल आपको पढ़ाए थे हम पहले भी, साउंड प्रोड्यूसिंग होते हैं हमारे। एंटनी में स्ट्रीडुलेटोरियल पढ़ाए थे, एंटनी के भी कई सारे हैं जो साउंड पैदा करते हैं क्रिकेट वगैरह में ही, ऐसे साउंड प्रोड्यूसिंग जो है पैरों में भी पाए जाते हैं। हाइंड लेग्स जो पीछे वाले लेग्स होते हैं, हाइंड लेग्स वो क्या करते हैं, ग्रासहॉपर और क्रिकेट के ये क्या आपस में पैरों को रगड़ रगड़ के साउंड पैदा करते हैं, इसी को बोलते हैं स्ट्रीडुलेटोरियल टाइप। ठीक है, आगे बात करते हैं फोसोरियल। अब फोसोरियल से याद रख लो खोदोरियल, फोसो को याद रखो खोदो, जैसे फोसो आया वैसे जान जाओ खोदने की बात कर रहा है। अब खोदता कौन है, मोल क्रिकेट खोदते हैं और निम्पाफ ग्राइलोटाल्पा खोदता है। ठीक, खुदाई का काम आप देखे होंगे, वो एक कीड़ा पाया जाता है जमीन के अंदर इसे खोदता चला जाता है। ठीक, वो कौन सा होता है, ग्राइलोटाल्पा होता है। ठीक, निम्फ होता है वो। आगे बात करते हैं नेटाटोरियल। नेटाटोरियल हमारे होते हैं swimming type. Natatorial swimming type, तो एग्जाम्पल आपको फटाक से याद हो जाएगा, water giant bug, giant water bug. तो जो ये पानी में रहेगा वही ना स्विमिंग टाइप तैरेगा, ठीक ना। तो जियांट वाटर बग में क्या होता है, स्विमिंग टाइप यानी नेटाटोरियल। देखो स्विमिंग टाइप डायरेक्ट पूछेगा नहीं आपको याद, तो यही करना पड़ेगा, नेटाटोरियल, फोसोरियल, स्टीडियोलेटोरियल, आगे वाले शब्द याद करने पड़ेंगे। लेकिन वो करते क्या है, इससे आपको क्या होगा, सारे इधर वाले एग्जाम्पल्स याद हो जाएंगे। ठीक, फॉर्जियल, जैसे फॉर्जियल क्या होता है, पॉलन कलेक्टिंग टाइप होते हैं। अब foraging pollen collecting, pollen collection कौन करता है, हनी भी करती है। हनी बी में भी कौन, हनी बी में जो वर्कर्स हनी बी होती हैं वो करती हैं। ठीक, तो उनमें जो हनी बी होती हैं उनमें क्या होता है, जो टीबिया पार्ट पाया जाता है, क्या पार्ट होता है, टीबिया।
आपको बताया ना, आ, कितने पार्ट बताए, coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus और प्रीटॉर्सस, इतने पार्ट बताए थे, ठीक ना। तो इसमें जो टीबिया वाला पार्ट पाया जाता है, ये टीबिया वाला पार्ट जो होता है पीछे वाले लेग्स का, ये क्या करता है, इसमें बड़े बड़े हेयर्स, लॉन्ग डेंस घने हेयर हेयर्स लग जाते हैं। अब उन हेयर्स में क्या होता है, जैसे मधुमक्खी क्या करती है, फूल पे बैठती जाके, जैसे फूल पे बैठती जाके उसके पैरों में जो फूल के पॉलन है वो क्या होते हैं, चिपक जाते हैं उन्हीं बाल से, उन्हीं बाल में चिपक जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, अगले फूल पर जब वो बैठेगी जाके तो क्या कर देंगे, परागण कर देंगी जाके, दूसरे पॉलन वहाँ गिरा देंगी जाके। इसी को कहते हैं पॉलन बास्केट, ठीक। जो उनके ऊपर क्या टीबिया वाले पार्ट में हाइंड लेग्स में क्या होता है, घने घने बाल पाए जाते हैं, ठीक। इसी को पॉलन बास्केट कहा जाता है। बात समझ में आ गई। किसमें पाए जाते हैं, वर्कर हनी बी में। कौन से पार्ट में, पैर के टीबिया में। कौन से पैर, हाइंड या फोर, तो हाइंड वाले यानी पीछे वाले, पीछे वाले सबसे लास्ट वाले जो होंगे उन, उन पैरों में पाए जाएंगे। पॉलन बास्केट कहाँ पाई जाती है, कई बार पूछा गया है, हाइंड लेग्स में पाई जाती है, वो भी टीबिया वाले पार्ट में, ठीक। रैप्टोरियल और ग्रेस्पिंग टाइप, रैप्टोरियल देखो भैया याद रखना है, रेप्टोरियल ग्रेस्पिंग टाइप जो हमारे हैं किसमें पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं प्रेइंग मैंटिस में। अब प्रेइंग मैंटिस देखो, प्रे जो आदमी करता है इसको प्रेइंग मैंटिस नाम क्यों दिया गया, क्योंकि ये करता है हाथ जोड़े रहता है। कैसे, ऐसे मान लो इसके हाथ हैं, ये ऐसे दोनों हाथ अपने जोड़ता है, ठीक। ये मान लो हथेली ऐसे हाथ अपने जोड़े रहता है, ठीक। जैसे कोई insect इधर से आता है, insect आता है, इस क्या करता है, insect को ही पकड़ लेता है उन्हीं दोनों हाथों के बीच में, दोनों अपने पैरों के बीच में पकड़ लेता है और पकड़ के क्या करता है, उसी को खा लेता है। मतलब ये क्या है, इंसेक्टिवोरस है। प्रेइंग मेंटिस क्या है, इंसेक्टिवोरस है। तो भैया आप देखो याद तुमको कैसे करना है, मैन इसमें आ गया है, मैन, तरीका बता दें, मैन आ गया है। मैन भैया क्या होते हैं भैया, देखो गाना सुने होंगे आप लोग रैप सॉन्ग, तो रैप सॉन्ग कौन गाता है भैया, अपना टाइम आएगा रणवीर सिंह, तो वो क्या है, आदमी है। तो याद रख लो रैप्टोरियल कौन सा होगा, मैंटिस होगा। मैन आ जाएगा तो मैंटिस हो जाएगा, रैप्टोरियल मैंटिस हो जाएगा, ठीक। क्लाइंबिंग और स्टिकिंग टाइप, देखो क्लाइंबिंग या स्टिपिंग स्टिकिंग टाइप किसमें पाए जाते हैं, हाउस फ्लाई में पाए जाते हैं। देखो भैया इनमें जो पैर होते हैं उनमें मॉडिफिकेशन ऐसा होता है कि आराम से क्या हो, आराम से चढ़ जाएंगे। आप लोग देखेंगे मक्खी दीवार पे आराम से चढ़ती चली जाती है, कि वो क्या करती है, उसके अंदर स्टिकिंग टाइप के लेग पाए जाते हैं। तो क्या करती है, चिपक जाती है दीवार से, कहीं भी दीवार पे, उल्टा दीवार पे भी बैठ सकती है वो, मतलब छत पे भी बैठ सकती है, नीचे की ओर वो भी, मतलब नीचे की ओर ऐसे लटकी रहेगी, गिरेगी नहीं, क्यों, उसके स्टिकिंग टाइप के पैरों के कारण, ठीक। इसके बाद बात करते हैं क्लास्पिंग टाइप। क्लास्पिंग टाइप जो हमारे हैं ये क्या होते हैं, रिप्रोडक्शन पर्पज के होते हैं। क्लास्पिंग टाइप किसके लिए होते हैं, रिप्रोडक्शन पर्पज से होते हैं। किसमें पाए जाते हैं, parasite of sugar cane pyrilla में पाए जाते हैं ये, ठीक। किसमें, parasite of sugar cane pyrilla. क्या नाम होता है, नाम तो बड़ा तगड़ा, याद करने की जरूरत है नहीं वैसे, लेकिन देख सकते हो क्ले रे ड्राई एनस इसका नाम है। जो पायरिल्ला ऑफ शुगर केन, मतलब शुगर केन पायरिल्ला का जो पैरासाइट होता है, पैरासाइट क्या होता है, जो मतलब दूसरे पर परजीविता करके रहे, तो वो वाला जो है उसमें पाए जाते हैं क्लास्पिंग टाइप यानी रिप्रोडक्शन टाइप। ये अपने पैरों का इस्तेमाल फीमेल्स को पकड़ने के लिए करते हैं, ठीक। ऐसे सक्टोरियल एंड सकिंग टाइप। अब भैया ये दो काम इसके हैं, एक तो रिप्रोडक्शन में तो काम आते हैं, जैसे क्लास्पिंग वाले आते थे वैसे इसमें भी आएंगे, लेकिन स्टिकिंग ऑफ ग्रास क्या करते हैं, चिपकने का भी काम करते हैं, किससे, घास घास वगैरह से, ठीक। स्टिकिंग का भी काम करते हैं सकिंग टाइप घास में, मेल डैक्टिकस में ये पाए जाते हैं, ठीक। याद कैसे करना है आपको समझ में आ गया। एम्बुलेटोरियल एम्बुलेंस धीरे धीरे मतलब वॉकिंग टाइप है, कर्सोरियल कार तेज तेज मतलब रनिंग टाइप है, स्कैंसोरियल मतलब तुम्हारी स्किन में रहेंगे यानी जू है तुम्हारे चिपकने वाले क्लिंगिंग टाइप बालों पे रहेंगे। साल्टोरियल क्या हुआ, जंप करके साल्ट क्या किया, जैसे साल्ट डाले सब्जियां कूद गई तो कूद गई मतलब जंपिंग टाइप। स्टीरियोलोटोरियल मतलब साउंड प्रोड्यूसिंग है, फोसोरियल मतलब खोदोरियल है, नेटाटोरियल स्विमिंग टाइप है, फॉर्जियल पॉलन कलेक्शन है, रैप्टोरियल कौन करता है, रैप मैन करता है तो मैंटिस हो गया। क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग टाइप हमारा, और जो मतलब स्टिकिंग टाइप है, हाउस फ्लाई आप जानते हैं कैसे चिपक जाती दीवार से। क्लैस्पिंग टाइप रिप्रोडक्शन के लिए होता है, parasite of sugar cane pyrilla होगा। इसमें जो ये लास्ट वाले दो हैं उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो छोड़ भी सकते हैं, लेकिन जो बाकी हैं उनको आपको देखना जरूर पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग, समझ में आया सबका पहला अक्षर आपको याद हो जाएगा। आओ चलो सैया सोते साथ, फुल नाइट फुल रात, चुम्मा चाटी सारी रात, ठीक, इतना याद रखना है आपको। फार्मूला याद हो जाएगा तो सारे के सारे एक बार में याद हो जाएंगे, ठीक। एक बार दो बार आपको बस कॉपी पर लिखना पड़ेगा इन सबको, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं, विंग्स की बात करते हैं। The presence of wing is one of the most characteristic feature of the insect. बहुत गजब का कैरेक्टर है, जिससे क्या होता है भैया, ये इन, इनके अंदर हम क्या करते हैं, विंग्स के आधार पर ही क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन कर देते हैं। आप लोग पढ़ाए थे जब क्लासिफिकेशन क्या पढ़ाए थे, पटेरीगोटा, ए पटेरीगोटा, होलोमेटोबोला, मतलब उसमें क्या था, इंडो पटेरीगोटा, एक्सो पटेरीगोटा, क्लासिफिकेशन का एक बड़ा आधार बनता है, ठीक, विंग। लेकिन किसी किसी में विंग नहीं भी पाए जाते हैं। Generally there are two pair, मुख्यतः क्या होता है, दो जोड़ी पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं, लेटरल मार्जिन पे पाए जाते हैं। लेटरल मार्जिन मतलब साइड साइड वाला अपर वाला जो पोर्शन है उस पर लेटरल मार्जिन पे पाए जाते हैं। कुछ ऑर्डर ऐसे हैं जिसमें पंख नहीं पाए जाते हैं, तो आपको याद करवाया था जब क्लासिफिकेशन पढ़ाए थे, उन्हें एपेटेरिगोटा में रखते हैं। क्या फार्मूला बताए थे, तड़पसी। तड़पसी मतलब थाइसेन्यूरा, डिप्लूरा और थाइसेन्यूरा, डिप्लूरा, प्रोट्यूरा और कोलेम्बोला, ठीक, ये बताए थे चारों, बताए थे ना। तो ये भैया चारों आपको याद रखने पड़ेंगे। पटेरीगोटा कहे थे आपको भैया तड़प सी मचेगी अगर नहीं याद करोगे तो याद कर लो आप लोग। While in order of Diptera, जबकि डिप्टेरा एक ऑर्डर है, डिप्टेरा में क्या पाया जाता है, हाउस फ्लाई आती है, याद रखना हाउस फ्लाई आती है। इसमें क्या होता है, सिर्फ एक जोड़ी पंख पाए जाते हैं। आप लोग भैया मक्खी तो सबको देखा ही होगा, तो मक्खी सबको देखा ही होगा, तो मक्खी आप लोग जब देखे होंगे तो मक्खी क्या होता है, देखे होंगे मक्खी से छोटी सी होती है, ठीक, उसमें पीछे ऐसा एक बैलेंसर आर्गन ऐसे गोल गोल पाया जाता है। ऐसा लास्ट में आप लोग देखे होंगे मक्खी के एक जोड़ी पंख पाए जाते हैं और लास्ट में ऐसा कुछ पाया जाता है। जो ऐसा कुछ पाया जाता है उसका गोल गोल सा, ये क्या होता है, ये सेकंड जो मतलब पीछे वाले क्या थे हमारे पंख थे, उन्हीं का मॉडिफिकेशन है ये, उन्हीं का ये मॉडिफिकेशन है, उन्हीं का मॉडिफिकेशन होकर क्या बना देते हैं, बैलेंसर्स, जो उनको उड़ने में सहायता करते हैं, बैलेंस बनाने में सहायता करते हैं मक्खी के। ठीक, जो पीछे गोल गोल दिखाई देता है नॉब गांठ जैसा, ठीक, उसी को हम हाल्टर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाल्टर्स बोलते हैं। ठीक, बात समझ में आई। एक जोड़ी सिर्फ पंख किसमें पाए जाते हैं, डिप्टेरा यानी हाउस फ्लाई में। इन सम पटेरीगोटस insect, कुछ पटेरीगोटा insect हैं जो हैं देखो पटेरीगोटा में, लेकिन उनके पंख जैसे चींटी है, चींटी में पंख नहीं देखने को मिलते, टर्माइट है, दीमक, दीमक में नहीं, खटमल है, इसके अलावा क्या है, जूं है, इनमें सब में क्या होता है, पंख गायब हो गए हैं। इनका एक क्या है, सेकेंडरी एक्वायर्ड करेक्टर है। ठीक, सेकेंडरी एक्वायर्ड करेक्टर जिसके कारण इसमें क्या होता है, पंख गायब हो चुके हैं अब। ठीक, चींटी, टर्माइट, बेडबग और हेड लॉस, इनमें सब में संग पंख नहीं पाए जाते हैं, जबकि ये पटेरीगोटस में आते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। मॉडिफिकेशन ऑफ विंग्स, भैया कुछ रूपांतरण पंखों में भी हैं। इनका बहुत ज़्यादा फार्मूला हम नहीं बताएं, इनके बारे में थोड़ा डिटेल्स आपको जाननी है, क्योंकि देखो टेगमिना जो होता है, टेगमिना कितने कितने हैं, देखो टेगमिना, एलाइट्रा, हेमिलाइट्रा, ये तीन आपके सामने दिख रहे हैं, टेगमिना, इलाइट्रा, हेमिलाइट्रा, तीन और इसके अलावा है, अभी फिलहाल इनको समझिए। टेगमिना क्या होता है, देखो एक हमारा इकलौता ऐसा है जिसमें जो है हाइंड वेग का हो, हाइंड मतलब पीछे वाले पंख, देखो दो जोड़ी पंख बताएं तो एक जोड़ी पंख आगे पाए जाएंगे, एक जोड़ी पंख पीछे जा पाए जाएंगे। तो पीछे वाले पंखों का रूपांतरण सिर्फ डिप्टेरा में होता है, जो आपको बता चुके हैं कौन सा है, हाल्टर्स है। ठीक, कैसा बन जाता है, गांठ जैसा बन जाता है, नॉब्ड लाइक बन जाता है। बाकी सब में क्या होता है, आगे वाले ही पंखों का रूपांतरण होता है, पीछे वाले ऐसे बने रहते हैं पतले मेम्ब्रेन लाइक। ठीक, तो टेगमिना में क्या होता है, टेगमिना याद रखना, टेगमिना में क्या होता है, आगे वाले पंख क्या हो जाते हैं, हार्ड एंड लेदरी, लेदर जैसे मोटे मोटे हो जाएंगे। आगे वाले पंख क्या होंगे, मोटे मोटे हो जाएंगे, और पीछे वाले पंख क्या होंगे, मेम्ब्रेन जैसे पतले पतले झिल्लीदार होंगे। तो आगे वाले क्या होंगे, लेदर जैसे होंगे, पीछे वालों की रक्षा करते हैं। ठीक, इसे बोलते हैं टेगमिना। ये पाया किसमें जाता है, आर्थोप्टेरा, डेक्टियोप्टेरा और फेस्मिडा में। ठीक, इतना याद रखना। चलो इलाइट्रा, दूसरा हम क्या बात करते हैं, इलाइट्रा। इलाइट्रा में आगे वाले पंख कैसे हो जाते हैं, सींग जैसे कठोर, एकदम सींग, मतलब देखिए hard and form the horny sheath, horny sheath यानी सींग जैसे कठोर कठोर एकदम हार्ड हो जाएंगे। ठीक, उसमें लेदर जैसे हुए थे, मुलायम थे, लेकिन क्या थोड़ा मोटे हो गए थे। इसमें क्या होगा, एकदम कठोर हो जाएंगे और पीछे वाले पंखों की रक्षा करेंगे इसमें भी। ठीक, किसमें पाए जाते हैं इलाइट्रा, कोलियोप्टेरा और डर्मिप्टेरा में पाए जाते हैं। ठीक, याद रखना। आगे बात करते हैं हेमिलाइट्रा। हेमिलाइट्रा में क्या होता है, देखो इलाइट्रा और हेमिलाइट्रा एक ही चीज है। हेम मतलब क्या, आधा, हेमी कहीं आ जाता तो उसको मान लेते आधा। तो आधा मतलब क्या है भैया, देखो आधे पंख तो होंगे इलाइट्रा जैसे, यानी कठोर सींग जैसे, और आधे पंख आगे वाले भी क्या होंगे, पतले होंगे, ठीक, और पीछे वाले तो पतले होंगे ही होंगे। तो मतलब हेमिलाइट्रा, आधा इलाइट्रा जैसा और आधा क्या मतलब पतला। क्या लिखा है, बेस इज लाइक इलाइट्रा, जो कट, मतलब बेस होता है जो जहाँ से लड़ा जुड़ा होता है थॉरेक्स से, वो वाला बहुत कठोर होगा सींग जैसा, और ऊपर वाला पार्ट, इसी के ऊपर वाला पार्ट जो होगा वो क्या होगा भैया, रिमेनिंग सॉफ्ट मेम्ब्रेनस होगा, ठीक। इलाइट्रा पूरे तरीके से सींग जैसा कठोर, हेमिलाइट्रा आधा कठोर आधा मेम्ब्रेनस, ठीक। किसमें पाया जाएगा, देखो हेमिलाइट्रा का तो सबसे आसान एग्जाम्पल हो याद करना, हेम जिसमें आ जाए वो हेमी पटेरा में, ठीक। आगे बात करें हाल्टर्स। हाल्टर्स आपको बता दिए थे डिप्टेरा यानी हाउस फ्लाई में क्या होता है, पीछे वाला जो है, पीछे वाला रूपांतरण होता है, पीछे गांठ जैसा बन जाता है, इसी को हम बैलेंसर्स भी कहते हैं, ठीक। आप देखे हैं सब लोग मक्खी में देखे हैं, हाउस फ्लाई में क्या होता है, गांठ जैसा बन जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, बैलेंसर्स कहते हैं। इसके बाद बात करें स्यूडो हाल्टर्स। स्यूडो हाल्टर्स किसमें पाए जाते हैं, इसमें क्या होता है, आगे वाले पंख छोटे छोटे रह जाते हैं बस, स्टेप्सिप्टेरा में ऐसा होता है, ठीक। अच्छा, ब्रैकियोप्टेरस, इसमें क्या होता है, कुछ ग्रासहॉपर्स में क्या होते हैं, विंग जो है दोनों छोटे ही रह जाते हैं, ऐसी शॉर्ट विंग कंडीशन क्या कहलाती है, ब्रैकियोप्टेरस कहलाती है। स्यूडो हाल्टर्स में आगे वाले पंख छोटे रह जाते हैं स्टेप्सिप्टेरा में। ब्रैकियोप्टेरस किसमें होता है, ग्रासहॉपर्स में कुछ कुछ होता है, जिसमें क्या होता है, पंख दोनों छोटे रह जाते हैं, ठीक। एब्डोमेन बात करते हैं, this is the third and posterior region of body, insect body. क्या है, तीसरा और सबसे आखिरी रीजन है, दस से ग्यारह खंडों में बटा होता है, ठीक, दस से ग्यारह खंडों में बटा होता है, जिनको हम क्या कहते हैं, दस से ग्यारह खंडों को यूरोमर्स कहते हैं, ठीक, यूरोमर्स कहते हैं। जो सारे के सारे दस से ग्यारह सेगमेंट है, ये सब क्या होते हैं, एक ही जैसे होते हैं, लास्ट वाले खंडों को छोड़ के, क्या लिखा है, पोस्टीरियर रीजन को छोड़ के सारे के सारे जो है एक जैसे होते हैं, क्योंकि पोस्टीरियर यानी पीछे वाले जो होते हैं, सबसे लास्ट वाला सेगमेंट जो होता है वो क्या होते हैं, External जेनिटेलिया उसमें पाई जाती है। जेनिटेलिया मतलब सेक्सुअल ऑर्गन्स जो पाए जाते हैं वो, उनके कारण उनका क्या होता है, रूपांतरण हो जाता है। तो ला, लास्ट के जो नौ दस ग्यारह हैं वो थोड़ा चेंज होते हैं, आगे वाले एकदम, बाकी सब सेम टू सेम सारे एक जैसे होते हैं, जैसा पहला वैसे आखिरी, ठीक। External body of insect covered by exoskeleton, जो बाहरी आवरण है वो किसके द्वारा कवर होता है, एक्सोस्केलेटन द्वारा कवर होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्क्लेरिटीज कहते हैं। ध्यान से समझना, जो External बॉडी यानी बाहरी आवरण है, जो बाहरी insect का आवरण, उसे क्या कहते हैं, एक्सोस्केलेटन। वो एक्सोस्केलेटन के द्वारा जो कवर होता है, एक कंडीशन क्या कहलाती है, स्क्लेरिटीज कहलाती है। क्या कहलाती है, स्क्लेरिटीज। ध्यान रखना, स्क्लेरिटीज किसे कहते हैं, जो एक्सोस्केलेटन पाई जाती है insect की बॉडी के ऊपर। अब इस स्क्लेरिटीज के भी भाग हैं, ये स्क्लेरिटीज जो है इसका जो वेंट्रल भाग है और डॉर्सल भाग है, जो डॉर्सल भाग है उसे हम कहते हैं टर्गम, ध्यान रखना, और जो वेंट्रल भाग है उसे क्या कहते हैं, स्टर्नम। कई बार पूछा गया, ध्यान रखना, डॉर्सल टर्गम और वेंट्रल स्टर्नम। ठीक, समझ में आया? देखो क्या बताए हैं, External बॉडी का, बॉडी का जो ऊपरी भाग है उसे कहते हैं हम स्क्लेरिटीज। स्क्लेरिटीज में अब भैया बॉडी पूरी ऊपर से नीचे तक कवर होगी स्क्लेरिटीज किसे। अब स्क्लेरिटीज क्या होती है भैया, इसका डॉर्सल भाग भी होगा और वेंट्रल भाग भी होगा, ठीक, पार्श्वीय भाग भी होगा और क्या डॉर्सल भाग भी होगा, वेंट्रल भाग भी होगा। तो जो डॉर्सल होता है याद रख लेना डीटी, डॉर्सल भाग क्या है, टर्गम कहलाता है, और याद कर लेना क्या वीएस, वेंट्रल भाग क्या कहलाता है, स्क्लेरिटीज कहलाता है। ठीक, टर्गम और स्टर्नम इन, इन ये दोनों क्या होते हैं, जो ऊपर और नीचे वाला पूरा पार्ट होता है ये किससे कनेक्ट होते हैं, एक मेम्ब्रेन से कनेक्ट होते हैं, एक झिल्ली से कनेक्ट होते हैं, जिसे हम कहते हैं प्लूरा। समझ में आई बात? थोड़ा सा टफ यहाँ पर है, ध्यान देना, आराम से समझ में आएगा। जो पूरा शरीर है insect का वो एक खोल से ढका है, उस खोल को हम कहते हैं स्क्लेरिटीज। ठीक, इस स्क्लेरिटीज में दो भाग हैं, जो डॉर्सल भाग है उसे कहते हैं टर्गम, जो वेंट्रल भाग है उसे कहते हैं स्टर्नम। ठीक, अब जो टर्गम और स्टर्नम है ये दोनों जो है एक झिल्ली के द्वारा जुड़े होते हैं, जिस झिल्ली को हम कहते हैं प्लूरा। ठीक, इसी प्लूरा में क्या होता है, छेद होते हैं, इसी प्लूरा में छेद होते हैं, इन्हीं छेदों को हम कहते हैं स्पाइरकल्स। आपको बताया थे स्पाइरकल्स क्या होते हैं, छिद्र होते हैं। ठीक, ये छिद्र जो होते हैं क्या होते हैं, छिद्र क्या करते हैं, श्वसन में हेल्प करते हैं, बताए थे किसमें हेल्प करते हैं, श्वसन में। टोटल कितने पाए जाते हैं, दस। स्पाइरकल्स टोटल कितने पाए जाते हैं, संख्या कितनी होती है, दस, जिसमें से दो किसमें पाए जाते हैं, उसमें थॉरेक्स में, और आठ किसमें पाए जाते हैं, एब्डोमेन में। अब लास्ट के जो दो सेगमेंट हैं, नाइन्थ और टेंथ सेगमेंट जो है, इनमें इन एब्डोमिनल सेगमेंट्स में क्या होता है, नहीं पाए जाते हैं स्पाइरकल्स। ठीक, नब्बे दसवें खंडों में क्या होता है, स्पाइरकल्स नहीं पाए जाते हैं, यानी शुरू के आठ खंडों में ही पाए जाते हैं। आठ हैं तो आठ इधर और दो इधर, दस हो गए टोटल। ठीक, एब्डोमेन में पहले से लेके आठ तक और थॉरेक्स में दूसरे तीसरे में दो पाए जाएंगे। ठीक, बात समझ में आई? आगे बात करते हैं, नौवें दसवें में नहीं पाया जाता है। तो क्या कह रहा है, इस प्रकार से दस स्पाइरकल्स होते हैं, जिसमें दो जोड़ी कहाँ थॉरेक्स में और आठ जोड़ी कहाँ बचे वाले एब्डोमेन में पाए जाते हैं। फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट में क्या होता है, एक ऑर्गन पाया जाता है, उसमें स्पाइरकल्स नहीं पाए जाते। पहला एब्डोमिनल सेगमेंट जो होता है, मतलब उसमें स्पाइरकल्स तो पाए जाते हैं, लेकिन एक ऑर्गन पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं टिम्पेनियल ऑर्गन। क्या बोलते हैं, टिम्पेनियल। ये हमारा किस काम में आता है, हियरिंग यानी सुनने के काम आता है। ठीक, देखो शरीर किस में बटा है, हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन में बटा है। ठीक, हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन में। हेड में छः खंड हैं, ठीक, थॉरेक्स में तीन खंड है, एब्डोमेन में ग्यारह खंड है, दस से ग्यारह खंड है। ठीक, अब एब्डोमेन की हम बात कर रहे हैं तो एब्डोमेन में बात कर लें क्या, एब्डोमेन में पहले से लेके आठ तक सब में एक एक स्पाइरकल्स पाया जा रहा है, एक एक छिद्र पाया जा रहा है जो श्वसन में काम आता है। ठीक, इसके बाद लास्ट नौवें और दसवें में नहीं पाया जा रहा है। बात समझ में आई। इसके बाद जो पहला सेगमेंट है इसका, इसमें पाया जाता है एक ऑर्गन जिसे बोलते हैं टिम्पेनियल ऑर्गन। किस काम आता है? सुनने के काम आता है। ऐसे जो लास्ट ऑर्गन है हमारा दसवां लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट है, इसमें क्या होता है? Large plate called supra anal plate. इसमें क्या सेक्सुअल ऑर्गन में ऐसे बदल जाता है, ऐसे लास्ट वाला, इसे हम बोलते हैं सुप्रा एनल प्लेट। ठीक, अब एब्डोमिनल अपेंडेजेस की बात कर लो, उपांगों की, इसमें कुछ फीमेल जेनिटेलिया होंगे, मेल जेनिटेलिया होंगे, मतलब फीमेल सेक्सुअल ऑर्गन और male sexual organs. Female sexual organs में क्या होता है, मेन चीज एक पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं ओविपोजिटर। ओविपोजिटर क्या करती है, अंडे को मतलब डिपॉजिट करने का काम करती है। कहीं ना कहीं जैसे मिट्टी के अंदर दबाना है, कहीं ना कहीं क्या करना है, उसको दबाना या हटाना या कहीं भी अंडे देना, उसका काम कौन करता है, ओविपोजिटर करता है। ठीक, दूसरी बात ये क्या होता है भैया, पाया किस खंड में जाता है, फीमेल वाला ऑर्गन नौवें दस आठवें नौवें में पाया जाता है और मेल ऑर्गन्स कहाँ पाए जाते हैं, नौवें दसवें में पाए जाते हैं। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ठीक, आगे बात करते हैं। अब भैया हम External morphology तो हमारी हो गई खत्म, अब शरीर के अंदर की थोड़ी सी जांच कर लिया जाए, internal morphology. तो पहले जान लो भैया internal morphology या insect Physiology के थोड़ा बारे में। It include the physio, देखो Physiology में, insect Physiology में क्या पढ़ेंगे, Physiology और बायोकेमिस्ट्री दोनों को पढ़ना है हमको। फादर ऑफ insect Physiology कौन है, वी बी वेगलेसवर्थ हैं। ठीक, वी बी वेगलेसवर्थ हैं, जिन्होंने एक किताब भी लिखी थी जिसका नाम है प्रिंसिपल ऑफ insect Physiology, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, फादर ऑफ insect Physiology कहा जाता है। किसको, वी बी वेगलेसवर्थ को। ठीक, डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ insect अब हम पूरा पढ़ेंगे भैया। डाइजेशन मतलब कैसे जो है खाना वाना खाते हैं, पचता है। तो देखो सबसे पहले मुंह पाया जाता है सबके अंदर, ठीक, माउथ पार्ट, माउथ पार्ट आपको पढ़ा चुके जब हेड पढ़ाए थे, उसके अंदर क्या बताए थे आपको, मैंडिबल पाए जाते हैं, मैक्सिली पाई जाती है, हाइपोफेरिंग्स पाए जाते हैं। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ाई थी। ठीक, अपर लिप में लेब्रम और लोअर लिप को लेबियम कहते हैं। मैंडिबल्स क्या करते हैं, दांत का काम करते हैं। लेबियम क्या करता है, खाने को पकड़ने का काम करता है। सारी चीज़ें बताई थी। हाइपोफेरिंग्स क्या करता है, जीभ का काम करता है। तो ये हेड वाला पार्ट है। उसके बाद हमारा क्या होता है, वहां से जब खाना एंटर करेगा अंदर तो कहाँ जाएगा, चला जाएगा एलिमेंट्री कैनाल में। एलिमेंट्री कैनाल मतलब हमारी हिंदी में बोलते हैं इसको आहार नाल। आहार नाल भैया क्या होता है, माउथ पार्ट से लेके एनस तक का पार्ट होता है। ठीक, मतलब मुंह से खाए और जो है एनस तक का पार्ट ये है। तो इसके बीच में बहुत सारे मतलब भैया आते वाते सब इसी के बीच में पाई जाती हैं। तो इसको तीन भागों में हम बांट कर पढ़ते हैं, किसको, एलिमेंट्री कैनाल को। किस किस भाग में, फोरगट, मिडगट और हाइंडगट। ठीक, क्या अग्र आंत, इसको बोलते हैं अग्र आंत, इसको बोलते हैं मध्य आंत, इसको बोलते हैं पश्चांत। ठीक, अब भैया इसके जो क्या है कुछ नाम है, इनको याद करना पड़ता है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछे जाते हैं।
जो फोरगट होता है इसको हम बोलते हैं स्ट्रोमोडियम, मिडगट को स्टमक भी बोलते हैं, वेंट्रिकुलस भी बोलते हैं और मेजेंट्रान तो बोलते ही बोलते हैं। हाइंडगट को बोलते हैं प्रोक्टोडियम। तो भैया इसमें हो जाता कंफ्यूजन, जो प्रो है वो पहले नहीं है इसमें, ध्यान रखना, प्रोक्टोडियम पहले नहीं है, प्रोक्टोडियम कहाँ है, पीछे यानी हाइंड है, और स्ट्रोमोडियम पहले है, ये ध्यान रखना है, कंफ्यूज करता है। फोरगट को बोलते हैं स्ट्रोमोडियम, और जबकि हाइंड गट को क्या बोलते हैं, प्रोक्टोडियम बोलते हैं। ठीक, चलो फोरगट या स्ट्रोमोडियम के बारे में थोड़ा सा जान लो। It is interior region of alimentary canal, क्या है, सबसे आगे वाला भाग है एलिमेंट्री आहार नाल का। Ectodermal in origin, ectodermal origin है मतलब क्या होता है, इसका कनेक्शन कहाँ होता है, बाहर से होता है, सीधे सीधे एक्टोडर्मल ओरिजिन में है। It is primary organ of ingestion, यहाँ पर क्या होता है, पहले भोजन का पाचन यहाँ से स्टार्ट हो जाता है एकदम, और फूड स्टोरेज ऑफ फूड यहाँ पर क्या होता है, स्टोरेज ऑफ फूड भी होता है। इसमें देखो क्या होता है, इसके जो है कई पार्ट है फोरगट के, जो अग्र आंत है इसके कई पार्ट हैं, फेरिंग्स है, ईसोफेगस है, क्रॉप है, गिजार्ड है, ठीक है, बहुत सारे पार्ट आते हैं। देखो कौन कौन सा है। फेरिंग्स, फेरिंग्स हमारा क्या करता है, माउथ और ईसोफेगस के बीच का पार्ट है, ठीक। ये क्या काम करता है, sucking pump in fluid feeders का काम करता है। देखो भैया माउथ पार्ट तो पाए जा रहे हैं, अब क्या करता है, कुछ जो insect होते हैं वो क्या करते हैं भैया, ये प्लांट है, प्लांट के अंदर क्या करते हैं भैया, अपने जो है ये एंटर करवा दिए क्या, अपने जो मैंडिबल्स हैं। अब यहाँ से क्या किया, सक करना स्टार्ट किए। अब सक करने के लिए क्या होता है, कोई चीज़ खींचने के लिए पंप करना पड़ता है, तो पंप का काम कौन करता है, ये फेरिंग्स करता है, खींचने के लिए पंप का काम करते हैं फ्लूइड फीडर्स में, ठीक। क्या काम करते हैं, फ्लूइड फीडर्स में पंप का काम करते हैं। इसके बाद ईसोफेगस, ये भैया कुछ काम वाम करता नहीं है, देखो ये बस क्या करता है, हमारे गले जैसा, गले पे हमारे ईसोफेगस पाया जाता है, तो क्या करता है, गला क्या करता है, गले में कोई पाचन होता नहीं होता, ईसोफेगस में कोई पाचन नहीं होता। वो क्या करता है, माउथ से यानी फेरिंग से खाना कहाँ पहुंचा देता है, आंत में यानी क्रॉप में, पेट में पहुंचा देता है। क्रॉप हमारा क्या है, एक पेट है, पेट मतलब क्या, स्टमक है। स्टमक में होता क्या है, स्टोरेज ऑफ फूड होता है। क्रॉप हमारा क्या है, देखो क्रॉप insect में जो होता है वही होता है जो हमारा स्टमक है। इसी को हनी बी में हनी स्टमक बोला भी जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ ही जो है नेक्टर जब पहुंचता है, नेक्टर मतलब जो भैया वो रस चूस के आता है फूलों से, वो क्या होता है, नेक्टर होता है। वो नेक्टर जैसे ही पहुंचता है कहाँ है, क्रॉप में, और यही क्रॉप में ही क्या होता है, वो चेंज हो जाता है किसमें, हनी में। यानी शहद कहाँ बनता है, स्टमक के अंदर बनता है उसके, ठीक। ईसोफेगस हमारा क्या है, सेकंड पार्ट है, क्रॉप हमारा थर्ड पार्ट है। बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, स्टोरेज ऑफ फ्रूट के लिए होता है, खाने का स्टोरेज यहाँ होता है, और क्या होता है, यहीं पर जो है हनी का फॉर्मेशन होता है हनी बी में। गिजार्ड, गिजार्ड हमारा क्या होता है भैया, ये खाने को क्या करता है, ग्राइंड करने का काम करता है। सबसे आखिरी भाग है, ग्राइंड करने का काम करता है। ग्राइंड मतलब क्या होता है, ग्राइंडर आप सबके घर में क्या होगा, एकदम पीस के रख देगा खाने को, ठीक। क्या करेगा, एकदम पीस के रख देगा। इसी को गिजार्ड को ही बोलते हैं प्रोवेंट्रिकुलस। क्यों भैया, क्योंकि वेंट्रिकुलस के पहले पाया जाता है, वेंट्रिकुलस यानी क्या, मिडगट यानी मेसेंट्रॉन, ठीक। तो वेंट्रिकुलस के क्या होता है, पहले पाया जाता है, इसलिए प्रोवेंट्रिकुलस भी गिजार्ड को बोला जाता है, ठीक। ग्रिंड ऑफ फूड इसका काम होता है। सबसे आखिरी भाग है, समझ में आ ही गया है।
अब बात करते हैं मिडगट या स्टमक की। जो हमारा मिडगट है ये हमारा क्या है, इंडोडर्मल है। देखो इसका कहीं भी जो है ओपन बाहर की ओर नहीं हो रहा है, तो ये क्या होगा, इंडोडर्मल होगा। ठीक, इसके बाद इसमें क्या होता है, इसमें सिक्रीशन ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम भी होता है और डाइजेशन ऑफ फूड यहाँ पर तेजी से होता है, समझे। वो खाना वाना पीस के भेजा, यहाँ क्या होगा, तेजी से डाइजेस्ट करना स्टार्ट करेंगे स्टमक के अंदर, यानी मिडगट के अंदर। इसमें क्या होता है, इंड, ये हमारा स्टार्ट कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ होता है, ये हमारा जो है गिजार्ड से, गिजार्ड के आखिरी वाले भाग से, गिजार्ड का आखिरी भाग क्या होता है, हिपैटिक सीकी, हिपैटिक सीकी से शुरू होकर कहाँ तक होता है भैया, हाइंड गट तक होता है, यानी मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स तक। ठीक, अगर आप फोटो देखेंगे तो आपको देखो ऐसा दिखाई देता कुछ, कैसे दिखाई देता है, जैसे मान लो ये सिस्टम आपको है, ठीक, ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, ये हमारा है, ये हमारा पहले वाला है प्रीगट, ये हमारा मिड गट और ये हमारा क्या है, हाइंड गट। ठीक, ये हमारा जो प्रोगट है, देखो ये पहले वाला गट है जो यहाँ पर ये गिजार्ड पे खत्म हो रहा है, यहाँ पर गिजार्ड का आखिरी भाग क्या है, गिजार्ड का आखिरी भाग जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं हिपैटिक सीकी। क्या बोलते हैं, हिपैटिक सीकी। और ये जो हमारा लास्ट भाग है यहीं पर हमारा पाया जाता है क्या, मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स। क्या पाई जाती है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स पाई जाती हैं। यानी मिड गट हाइंड गट के बीच में क्या पाया जाता है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स, और प्री गट और मिड गट के बीच में क्या पाया जाता है हमारा, हिपैटिक सीकी पाई जाती है। ध्यान रखना इतना। चलो तो कहाँ तक मेलपीजियन ट्यूबुल्स हाइंड गट के स्टार्ट तक फैला होता है। अब ये हमारा हाइंड गट जो है ये हमारा फिर एक्टोडर्मल है, क्यों, क्योंकि ये फिर क्या होता है, एनस में जाके खुल जाता है। ठीक, extended from the posterior end to the mid gut to anus. ठीक, तीन भागों में बटा है, इलियम, कॉलन और रेक्टम। ध्यान रखना इलियन कॉलम रेक्टम में बटा है। इलियन क्या होता है, स्मॉल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। कॉलन क्या होता है, पांचवें छठे खंड में पाया जाता है। रेक्टम क्या होता है, ओपन करने का काम करता है। एनस में यहाँ पर क्या होता है, भोजन का पाचन हो चुका होता है और जो है क्या होता है, बाकी वेस्ट मटेरियल को कहाँ एनस के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक, यूरिक एसिड वेस्ट मटेरियल के रूप में निकलता है। समझ में आई इतनी बात? चलो आगे बात करते हैं अब रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र की। श्वसन कैसे होता है? श्वसन आपको थोड़ी कहानी तो बता ही चुके हैं। देखो भैया, लंग्स नहीं पाए जाते हैं insect में, फेफड़े नहीं पाए जाते हैं। तो भैया जितना भी सुट्टा मारे ये, जितना भी सुट्टा मारे इनको कोई फर्क नहीं पड़ना है। क्या है कि फेफड़े खराब होते हैं सिगरेट पीने से, तो लंग्स इनके यहाँ ही नहीं, तो भैया खूब सिगरेट पिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, therefore the respiration is carried. अब इसमें रिस्पिरेशन होता कैसे है? इसमें होता क्या भैया, खून में ही इनके कुछ होलो ट्यूब्स घूमती रहती हैं, एयर सैक्स घूमते रहते हैं। ठीक, एयर सैक्स कहाँ घूमते रहते हैं? इनके खून में। खून कहाँ है इनका? खून मतलब हीमोसील या हीमोलिम्फ, ठीक, उसी में घूमते रहते हैं, उन्हीं को बोलते हैं क्या हम, ट्रैकिया। अब इसमें क्या होता है, रिस्पिरेशन कैसा होता है, ओपन एकदम होता है भैया, खुल्लम खुल्ला वाला, कोई मतलब सिस्टम है ही नहीं, इंटरनल लंग्स वंग्स पाए नहीं जाते। ठीक, तो क्या होता है इसमें ट्रैकिया पाई जाती हैं, ट्रैकिया के द्वारा होता है। अब ट्रैकिया कहाँ होती हैं, हीमोसील में पाई जाती हैं।
ठीक, ये ट्रैकिया का होती हैं भैया, ये होती हैं भैया जो स्पाइरिकल्स हमारे छिद्र पाए जाते थे, वही हवा ला के कहाँ पहुँचा देते हैं, ट्रैकियाज में। और ट्रैकिया ही क्या करती है, श्वसन का काम करती हैं। ठीक, अब air generally enter from the spiracles, आपको बता ही दिए, स्पाइरकल्स के द्वारा एंटर करके ट्रैकिया में पहुंच जाता है। और जो फाइन फाइन ब्रांचेज बहुत सारी, जैसे ट्रैकिया बड़ी होती है, बड़ा गोला है, इसके अंदर ऐसे छोटी छोटी बहुत सारी ब्रांचेस पाई जाती हैं। जो छोटी ब्रांचेस पाई जाती हैं उन्हें हम ट्रैकियोल्स बोलने लगते हैं। ट्रैकिया का ही क्या है, छोटा छोटी ब्रांचेस क्या है, ट्रैकियोल्स कहलाती हैं। ठीक, स्पाइरकल्स द्वारा ये खुलती हैं। अब स्पाइरकल्स के आधार पर, मतलब फंक्शनल स्पाइरकल जितने उसमें काम करने वाले स्पाइरकल्स हैं उनके आधार पर रेस्पिरेटरी सिस्टम को कई भागों में बांटा जाता है। जैसे बोला जाता है होलोपनिस्टिक, पेरीपोनिस्टिक, एम्फीपोनिस्टिक। बीएचयू में कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना इसको इसीलिए। देखो होलोपोनिस्टिक क्या होते हैं, होलो, होलो मतलब कंप्लीट, कंप्लीट मतलब क्या होगा, सबकी सबे, यानी दस की दसों काम कर रही होंगी। बताए थे स्पाइरकल्स कितनी, दस, भूलना मत, दस स्पाइरकल्स, जिसमें से दो कहाँ थॉरेक्स में और आठ कहाँ एब्डोमेन में। ठीक, अगर दस की दसों फंक्शनल हो तो इसे क्या बोलेंगे, होलोपोनिस्टिक। अगर पेरीपोनिस्टिक किसे बोलेंगे, ऑल फंक्शनल एक्सपेक्ट वन और टू पेयर्स। देखो पेरीपोनिस्टिक में क्या होता है भैया, एक दो जो है काम नहीं करेंगी, मतलब देखो पेरीपोनिस्टिक में क्या होता है, पहला वाला काम नहीं करेगा, आखिरी वाला काम नहीं करेगा, बीच वाले सारे काम करेंगे, फंक्शनल होंगे। ठीक, तो इसे बोलते हैं पेरीपोनिस्टिक, ध्यान रखना। अगर यही सेम कंडीशन हो, पहला काम करे, आखिरी काम करे और बीच वाले काम ना करे, उल्टा हो जाए, तो इसे बोलते हैं amphipneustic. First and last pair functional सिर्फ होगा और बीच वाले एक को काम ना करें। ठीक, देखो पेरीपोनिस्टिक में क्या है, पहला आखिरी ना काम करे और बीच वाले सारे काम करें। इसमें क्या है, पहला आखिरी सिर्फ काम करे और बीच वाले एक को काम ना करें, एम्फीपोनिस्टिक हो गया। प्रोपोनिस्टिक में सिर्फ पहला काम करेगा और मेटापोनिस्टिक में सिर्फ आखिरी, और एन्यूपोनिस्टिक में एक को काम नहीं करेगा। देखो सिंपल सी बात है, होलोपोनिस्टिक में सारे स्पाइरकल्स फंक्शनल है दस के दसों। ठीक, ध्यान रखना, दस फंक्शनल होलोपोनिस्टिक। ठीक, पहला फंक्शनल और आखिरी फंक्शनल तो पेरीपोनिस्टिक, ध्यान रखना। इसके बाद पहला फंक्शनल है, दूसरा फंक्शनल है, बीच के एक को फंक्शनल नहीं है तो क्या एम्फीपोनिस्टिक। पहला फंक्शनल तो प्रोपोनिस्टिक, आखिरी फंक्शनल तो मेटा, और भैया एक को नहीं है फंक्शनल तो एन्यूपोनिस्टिक। ध्यान रखना ये चीज, एन्यूस्टिक बोलते हैं, एन्यूपोनिस्टिक भी बोलते हैं। ठीक, ये कई बार बीएचयू में पूछा गया और इतना आसान क्वेश्चन है भैया, इसको तो आराम से आप तैयार कर सकते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात कर ले थोड़ा बहुत, तो भैया ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, वेंस वेंस नस वस का कोई सिस्टम है नहीं, खून खुला एकदम शरीर में बहता रहता है। ठीक, अब जो खून बहता रहता है उसे हम बोलते हैं हीमोलिम्फ, जो कलरलेस होता है, इसमें प्लाज्मा और ब्लड सेल्स दोनों पाई जाती हैं। ठीक है, बॉडी कैविटी जो है क्या होता है, The body cavity that contains haemolymph is known as haemocoel. जो भैया जो गुहा होती है जिसमें हेमोलिम्फ भरा होता है उसे हेमोसील कहा जाता है। Basic function of haemocytes are generally same as the function of RBC and WBC. इसमें जो हेमोसाइट्स पाई जाती हैं, जो हेमोसेल्स पाई जाती हैं, सेल्स इसके अंदर जो पाई जाती हैं, तो जैसे अपने ब्लड में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी काम करता है ना, मैमल्स के सेल में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी क्या काम करता है, ऑक्सीजन को कैरी करने का, वैसे हेमोसाइट्स में काम करते हैं, ठीक। The major blood sugar in insect is trehalose. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। ब्लड शुगर कौन सी पाई जाती है insect में? ट्रेहिलोज पाई जाती है। किस प्रकार की है? डाइसेकेराइड होती है ट्रेहिलोज, ध्यान रखना। ट्रेहिलोज ब्लड शुगर किसमें पाई जाती है? इंसेक्ट्स में पाई जाती है। इसलिए विश्व में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली शुगर यही हो गई, trehalose. Excretory system, the process of elimination of nitrogenous waste product from the insect body is known as excretion. Excretion क्या होता है? उस, जो उत्सर्जन क्या होता है, जितना भी हमारे शरीर में वेस्ट मटेरियल है, जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल है, सबको शरीर से बाहर निकाल दो, वही क्या है, एक्सक्रीशन है हमारा। अब क्या क्या हमारे अंदर से निकलेगा देखो भैया, insect के अंदर से निकलता है यूरिक एसिड। जो टेरेस्ट्रियल होते हैं, जो स्थल पर रहते हैं, वो निकालते क्या है, यूरिक एसिड। जो पानी में रहते हैं वो निकालते हैं अमोनिया, आपको एक कल ही पेपर में बताए थे। जो मैमल्स होते हैं, जो जीवधारी मतलब इंसान हैं या फिर जानवर हैं, वो क्या निकालते हैं, यूरिया निकालते हैं। यूरिक एसिड, अमोनिया और यूरिया याद रखना। यूरिक एसिड किसमें, जो स्मॉल एनिमल्स हैं, टेरेस्ट्रियल हैं, यूरिक एसिड निकालेंगे। जो बड़े यानी मैमल्स हैं क्या निकालेंगे, यूरिया। और जो इक्वेटिक यानी पानी में रहते हैं वो क्या निकालेंगे, अमोनिया, ठीक। Main excretory organ Malpighian tubules इसमें पाया जाता है। जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है इसका, मैलपीजियन ट्यूब्यूल्स होती हैं। मैलपीजियन ट्यूब्यूल्स जो होती हैं भैया, ये मेन ऑर्गन है किसके, एक्सक्रीशन के, ध्यान रखना। कई बार पूछा गया मैलपीजियन ट्यूब्यूल्स insect में क्या है, एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। लेपिड गिनती इनकी जो है निश्चित नहीं होती, दो सौ से ले दो से लेकर दो सौ तक पाई जाती हैं। लेपिडोपटेरा में छः पाई जाती हैं, आइसोपटेरा में दो से लेकर आठ तक, आर्थोपटेरा में दो से लेकर दो सौ तक पाई जाती हैं। एफिड्स और कोलेम्बोला में पाई नहीं जाती हैं, ध्यान रखना, एब्सेंट होती हैं। इंटेगुमेंट थ्रू मोल्टिंग, देखो भैया क्या होता है, अब एक तो हो गया भैया खाना निकाल दिए इसे इसे, दूसरा मोल्टिंग के द्वारा भी क्या करता है, जो इंटेगुमेंट एक ऑर्गन पाया जाता है मेलपीजियन ट्यूबुल्स के बाद दूसरा ऑर्गन क्या है, इंटेगुमेंट। इंटेगुमेंट क्या करता है, मोल्टिंग के द्वारा खाल को निकाल देता है, वो भी हमारा क्या वेस्ट मटेरियल ही तो हो जाता है। इसके बाद ट्रैकिया, ट्रैकिया हमारी बताते हैं श्वसन जिनसे होता है, वो क्या करती है, सी ओ टू को बाहर निकाल देती है, बेकार हो जाती है हमारी वो भी। तो हमारा क्या है, पूरा एक्सक्रीशन ऐसे खत्म होता है। आगे बात करते हैं endocrine system of insect. Endocrine क्या होता है, it consist of ductless gland. इसमें क्या होता है, डक्टलेस ग्लैंड्स पाई जाती हैं, कोई भी डक्ट नहीं पाई जाती, डक्टलेस ग्लैंड सारी पाई जाती हैं, जो क्या करती हैं, हार्मोन्स का स्रावण करती हैं। जैसे न्यूरोसिक्रेटरी सेल हमारी होती है जिसमें ब्रेन हार्मोन पाया जाता है। कार्पोरा कार्डियाका एक हमारा क्या है, इंडोक्राइन सिस्टम है, जिससे क्या होता है, हार्मोन रिलीज होते हैं कई सारे।
Storage and release of hormone, hormone का रिलीज और स्टोरेज करने का काम कौन करता है? कार्पोरा कार्डियाका करता है। कार्पोरा इलाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, जुवेनाइल हार्मोन जवानिक हार्मोन भैया ये पैदा करता है कार्पोरा इलाटा, इंसानों में पाया जाता है, दिक्कत ना लेना। कार्पोरा इलाटा जुवेनाइल हार्मोन है ये। Prothoracic gland PTG, prothoracic gland क्या होता है? It produce ecdysone, a steroid called moulting hormone, ठीक है। क्या होता है भैया, जो पीटीजी यानी प्रोथोरेसिक ग्लैंड है क्या पाया जाता है, इसमें एक एक्डाइसोन हार्मोन निकलता है जो क्या करता है, मोल्टिंग करने के टाइम पर काम कर, आता है। इसीलिए भैया मोल्टिंग को और एक नाम देते हैं क्या, एक्डाइसिस भी कहते हैं एक्डाइसोन हार्मोन के कारण ही, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। कार्पोरा एलाटा हमारा जुवेनाइल हार्मोन होता है। जितने भी जवानी के लक्षण देखे जाते हैं मेल फीमेल में, किसके कारण देखे जाते हैं? हार्मोन्स के कारण देखे जाते हैं। वो हार्मोन्स कौन स्रावित करता है? कार्पोरा एलाटा स्रावित करता है। ग्रंथि होती है कार्पोरा एलाटा, ठीक है, ग्लैंड होती है, ध्यान रखना इस चीज को। ब्रेन ऑफ insect, भैया कुछ दिमाग उमाग की बात कर लिया जाए insect के, तो दिमाग जो पाया जाता है कहाँ पाया जाता है? जस्ट ईसोफेगस, यानी अपना जैसे ईसोफेगस कहाँ है? गले में, उनका ईसोफेगस जहाँ पाया जाता है उसके जस्ट ऊपर क्या पाया जाता है? ब्रेन पाया जाता है, जो चारों ओर से एक मतलब कठोर बॉडी से क्या होता है, ढका हुआ होता है, जिसे हम बोलते हैं क्या, टेंटोरियम। याद करो हमने बताया था आपको इंडो, इंडो जो हम बताए थे इंडोस्केलेटन किसका बना होता है? टेंटोरियम का। टेंटोरियम क्या होता है? हार्ड, एक हमारा जो है सबसे हार्ड पार्ट है टेंटोरियम कहलाता है, जिसके अंदर क्या होता है, ब्रेन रखा रहता है। ब्रेन के तीन भाग हैं, जो फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। फोर ब्रेन को कहते हैं प्रोटोसेरेब्रम। सेरेब्रम ब्रेन से रिलेशन होता है भैया, जहां सेरेब्रम शब्द आ जाए समझ जाओ भैया दिमाग की बात कर रहा है। तो प्रोटोसेरेब्रम क्या है? फोर ब्रेन है। ड्यूटो मिड ब्रेन और ट्राइटो हाइंड ब्रेन है, यानी प्रो ड्यू और ट्राई, याद रखना है आपको, ठीक है। प्रोटोसेरेब्रम किसमें है? फोर ब्रेन में, और ड्यूटोसेरेब्रम मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन को क्या कहते हैं? ट्राइटोसेरेब्रम कहते हैं। चलो भैया आज के लिए इतना ही। हम लोग क्या किए आज भैया, जो हमारा internal morphology और external morphology कंप्लीट कर लिया फाइनली। दो क्लासेस लेनी थी लेकिन हमने इसको क्या किया, एक ही क्लास में करवा दिया, क्योंकि समय हमारे पास कम है, एक अगस्त, ध्यान रखना भैया, बनना है ना जिला बगिया अधिकारी, धड़ाधड़ शेयर करो फिर बनो जिला बगिया अधिकारी। चलो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।